हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं परिसर में खड़ा करवाया है और कोत्वाली पुलिस पूरे मामले की दह तक जाने में जुटी हुई है पूरे खटना करण को लेकर शहर कोत्वाली राम प्रताब सिंगा कहना है कि इलेक्ट्रिक तारों की चोरी के संधेय पर ट्रक को रुखवाया गया और चालक एवं सहाँ चालक द्वारा संतोश अनक जवाब नहीं दिये जाने पर पुलिस ने ट्रक को जब्त कर लिया है कोत्वाली के अनुसार प्रारंबिक पूच्टाँच में इलेक्ट्रिक तारों से भरा ट्रक किसी नीजी कमपनी के ठेकेदार का बताया जारा है जो इलेक्ट्रिक तारों की सप्लाई एक नीजी कमपनी में करता था कार्य पूर्ण होने के बाद इलेक्ट्रिक तारों को ले जाया जा रहा था जिसे पुलिस ने कागजातों के अभाव में जब्त कर लिया पूरा मामला संग्यान में आने के बाद एवब ठेकेदाव द्वारा कागजात प्रस्तुत करने के बाद नियम अनुसार अग्रीब कारवाई की जएगी जिले भर के ग्रामें शेत्रों में बिजली उपकरणों एब इलेक्ट्रिक तारों की चोरी की घटनाए पिछले कई समय से सामने आती रही है ऐसी ही घटनाओं के मद्दे नजर पुलिस ने इलेक्ट्रिक तारों से भरे ट्रक क को संदे के आधार पर जब्त किया है अब पुलिस की जाज के बाद ही इस पर्ष्ट हो पाएगा कि यह एलेक्ट्रिक तार कहां से लाए गए थे और इसे कहां ले जाय जाए जा रहा था जाग्रुप टिभी के लिए बार्डमेर से ठाकराराम में एक बार के लिपो ये कल श जाग्रुप टिभी के लिए बार्डमेर से ठाकराराम मेगवाल के रिपोर्ट झाहर जा जगार जाए